Hello friend, welcome to my channel. आज हम मखाना के बारे में बात करते हैं। सूखे मेवे में शामिल होने वाला मखाना को भारत के साथ साथ पूरी दुनिया में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत से लोग इसे भूनकर खाना पसंद करते हैं, वहीं कई लोग इसे फ्राई कर इस्तेमाल कर में लाते हैं और कुछ लोग इसे खीर बनाकर इसका सेवन करते हैं। लेकिन स्वाद के साथ ही यह आपकी सेहत के लिए भी अत्यधिक लाभकारी है। इसमें कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपको मोटापा, डायबिटीज़ और हाई बीपी जैसी कई गंभीर बीमारियों से निजात दिलाने में मददगार साबित हो सकते हैं। डायबिटीज़ की समस्या से राहत पाने के लिए मखाने का उपयोग किया जा सकता है। एक शोध के आधार पर इस बात की पुष्टि की गई है कि मखाने में पाए जाने वाले रेजिस्टेंट स्टार्च में हाइपोग्लाइसेमिक ब्लड शुगर को कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। साथ ही शोध में यह भी पाया गया कि इसका नियमित उपयोग शरीर में इंसुलिन की मात्रा को नियंत्रित करने के साथ साथ उसे बढ़ाने का भी काम करता है। मखाना खाने के फायदों में हृदय स्वास्थ्य भी शामिल है। इसमें पाए जाने वाले अल्केलाइड और कुछ खास पोषक तत्व दिल संबंधित जोखिम को कम करने का काम करते हैं। मखाने का उपयोग हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से छुटकारा दिलाने में भी सहायक साबित होता है, जो हृदय स्वास्थ्य से सीधे तौर पर संबंधित है। मखाने में प्रोटीन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि मखाना खाने के फायदों में प्रोटीन की कमी को पूरा करना भी शामिल है। इसके नियमित उपयोग से शरीर में प्रोटीन की आवश्यक मात्रा की पूर्ति के साथ उसकी कमी से होने वाली कई समस्याओं को भी दूर किया जा सकता है। मखाने का उपयोग कब्ज की शिकायत को दूर करने में भी सहायक माना जाता है। कारण यह है कि मखाने में कई पौष्टिक तत्वों के साथ प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है। फाइबर कब्ज की शिकायत को दूर करने में सहायक साबित होता है। गर्भावस्था में भी मखाना खाने के फायदे हैं। फॉलिक एसिड, आयरन, जिंक और कैल्शियम जैसे कई ऐसे पोषक तत्व हैं जिनकी गर्भावस्था के दौरान एक महिला को बहुत आवश्यकता होती है। विशेषज्ञों के मुताबिक यह सभी पोषक तत्व मखाने में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इस कारण ऐसा माना जा सकता है कि मखाना खाने के फायदे में गर्भावस्था के दौरान पोषक तत्वों की कमी को पूरा करना भी शामिल है। साथ ही अनिद्रा यानी नींद न आने की समस्या में मखाना खाने के लाभ की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि इसमें कुछ खास अल्केलाइड पाए जाते हैं जिनकी मौजूदगी के कारण मखाना खून को साफ करने, शरीर को ठंडा करने और तंत्रिका संबंधी विकारों को दूर करने के साथ साथ अनिद्रा और बेचैनी जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में भी सहायक माना जाता है। इसका इस्तेमाल डायरिया अथवा लूज मोशन की समस्या से निजात दिलाने में लाभकारी साबित होता है।
मखाने में कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन और जिंक के साथ साथ विटामिन ए पाया जाता है। यह सभी तत्व मसूड़ों के स्वास्थ्य के लिए बेहद लाभकारी माने जाते हैं। वहीं मखाने में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रभाव पाए जाते हैं। मखाने में पाए जाने वाले यह दोनों गुण मसूड़े संबंधित सूजन और बैक्टीरियल प्रभाव के कारण होने वाली सड़न को रोकने में मददगार है। मखाने के फूल में पाए जाने वाले अल्केलाइड और नेल्यू ब्लीडिंग गम्स की समस्या से निजात दिलाने में सहायक हो सकते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक मखाने में अल्केलाइड, लिएसिनिन और आइसोलिएसिन और नेफेरिन जैसे तत्व पाए जाते हैं। ये सभी तत्व लीवर से जुड़े जोखिम कारकों को कम करने में मदद करते हैं। इससे लीवर बेहतर तरीके से काम करता है। लीवर ही है जो खून को रिफाइन करने का काम करता है और बाद में खून किडनी तक पहुंचाता है। इस प्रकार इन तत्वों का प्रभाव लीवर के साथ साथ किडनी से संबंधित जोखिमों को कम करने में भी देखा जा सकता है। इस लिहाज से कहा जा सकता है कि मखाने का नियमित उपयोग किडनी के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। मखाने में कई एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। वहीं त्वचा से संबंधित समस्याओं में मखाने के उपयोग पर किए गए एक शोध से इस बात की पुष्टि की गई है कि मखाने में पाए जाने वाले सभी एंटीऑक्सीडेंट त्वचा के लिए सिनर्जेटिक इफेक्ट प्रदर्शित करते हैं। यही प्रभाव त्वचा पर आने वाली झुर्रियों को दूर करने में मददगार साबित होता है। इस तरह से मखाने में स्किन को सुरक्षित रखने और अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाने वाले गुण भी पाए जाते हैं। मखाना नाश्ते के रूप में सुबह या शाम को खाने में इस्तेमाल किया जा सकता है। और मात्रा की बात की जाए तो आमतौर पर एक बार में 20 से 30 ग्राम मखाने का उपयोग किसी भी रूप में किया जा सकता है। मखाने का ज़रूरत से ज़्यादा अधिक उपयोग नहीं करना चाहिए, इसके दुष्परिणाम हो सकते हैं। और कुछ लोगों को मखाना खाने से एलर्जी हो सकती है। और उन लोगों को मखाना के सेवन से बचना चाहिए जो डायबिटीज़ कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन का उपयोग कर रहे हैं। मखाने में स्टेरॉयड भी पाया जाता है, इसलिए इसके अत्यधिक सेवन से मुंह में जलन के साथ मुंह में संबंधित कुछ समस्याएं पैदा होने का खतरा हो सकता है। तो इस तरह से फ्रेंड मखाने का उचित मात्रा में इस्तेमाल करके आप इसके स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं। इस तरह से फ्रेंड स्वास्थ्य से जुड़ी इतनी ही बातें और बातें हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।